हिंद महासागर का नाम हिंदुस्तान से पड़ा और ये हुआ भारत की अपनी एक बहुत विशेष भौगोलिक स्थिति के कारण। भारत की इस विशेष भौगोलिक स्थिति पर, खासकर भारत की तटीय रेखा पर नज़र डालें तो ये क्लियर हो जाता है कि जितना भारत के लिए अपनी ज़मीन की सुरक्षा करना है दुश्मनों से, उतना ही ज़रूरी भारत के लिए अपनी तटीय रेखाओं की, अपनी समुद्री सीमा की रक्षा करना भी ज़रूरी है। इसीलिए आप देखेंगे कि भारत को भी जो चुनौतियाँ फेस करनी पड़ रही हैं अपने पड़ोसी देशों से, वो समुद्री क्षेत्र में काफ़ी बढ़ चढ़कर फेस करनी पड़ रही है। एक नज़र अगर हम यहाँ पर डालें तो आप देखेंगे कि जो चाइना है उसने इस हिंद महासागर रीजन के अंदर अपनी जो एक्टिविटीज़ है उनको 2008 से बढ़ा दिया है। ये जो मलक्का स्ट्रेट है, बहुत नैरो सा पैसेज है, ये चीन के लिए बहुत महत्व रखता है। और इसके साथ ये जो गल्फ ऑफ अदन है, यहाँ पर दरअसल पायरेसी को रोकने के लिए चीन ने 2018 से पेट्रोलिंग करनी स्टार्ट कर दी थी। तो यहाँ पर तो उनकी जो एक स्ट्रैटेजिक अवस्था थी वो 2008 के बाद से शुरू हो गई थी, लेकिन अब भारत को घेरने के लिए दरअसल उन्होंने एक मैरीटाइम सिल्क रोड पर भी काम करना शुरू कर दिया है। जैसे अगर ये ब्लू कलर से आप देखेंगे तो ये चीन की जो है ऑयल वाला जो एक आप कह सकते हैं रूट है, और जो आपको ये म्यांमार के सितवे पोर्ट से लेकर फिर बांग्लादेश का चित्तौंग एंड यहाँ पर हम्बनटोटा श्रीलंका का, और वापस आप चले जाएंगे पाकिस्तान के ग्वादर में, ये जो एक पूरा पिंक कलर से रूट दिखाई देता है, ये दरअसल उनके सिल्क रूट का बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। और ये पूरा का पूरा लोकेशन ही आपको दिखाता है कि एक तरीके से ये भारत को घेरने की उनकी अपनी एक रणनीति है। तो इसीलिए देखिए यहाँ पर उन्होंने किस तरह की अपनी एक एक्टिविटीज स्टार्ट कर दी है। जैसे साउथ चाइना सी में उनके ऑयल ड्रिल्स चल रहे हैं। इसके अलावा आप देखेंगे तो हायन आइलैंड में एयर फील्ड एंड पोर्ट है, यहाँ पर आप देखेंगे सर्वेलेंस फैसिलिटी है, चिट्टोंग पोर्ट फैसिलिटी है, ठीक है, हम्बनटोटा कंटेनर पोर्ट पर वो काम कर रहे हैं। तो ये जो स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स है, चाइना का एक पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस, एक मिलिट्री इन्फ्लुएंस जो है अपने तेल के रास्तों के अलावा पूरे हिंद महासागर में बढ़ता जा रहा है। इसीलिए भारत को इनका जवाब देना ज़रूरी है और लगातार भारत की तरफ से अपने डिफेंस के अंदर नई-नई चीज़ों को बढ़ावा दिया जा रहा है। आज हम ये सारा पढ़ रहे हैं क्योंकि हाल ही में नेवी के द्वारा जो आप कह सकते हैं एक डिस्ट्रॉयर शिप है उसको दरअसल कमीशन कर लिया गया है। नमस्कार दोस्तों, मैं Prachi super coaching IAS by Testbook में आप लोगों का बेहद स्वागत करती हूं। और गोवा लिबरेशन डे के दिन भारत के द्वारा ये जो डिस्ट्रॉयर शिप का कमीशन किया गया है ये बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। आइए इसके बारे में डिटेल से देखते हैं। इस शिप का निर्माण किया गया है प्रोजेक्ट कोड नेम 15B के द्वारा। इससे पहले प्रोजेक्ट कोड नेम ए पर भी काम हो चुका है। पूरा समझेंगे कि ये कोड नेम वाले प्रोजेक्ट्स हैं क्या, कितने डिस्ट्रॉयर्स का निर्माण किया जा रहा है, क्या एक इतिहास रहा है और अभी जो डिस्ट्रॉयर्स को कमीशन किया गया है इनके स्पेसिफिकेशन कैसी है, कैसे ये भारत के डिफेंस सिस्टम को मजबूत बनाते हैं। स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर देखिए आप पिक्चर देख सकते हैं, जब कमीशन किया गया था, जो हमारे भारत के रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह जी, वो उसकी सेरेमनी में जो है शामिल हुए थे। यहाँ पर न्यूज़पेपर का देखिए, missile destroyer INS Mormugao commissioned into Indian Navy. ये दरअसल अपना जो कोड नेम प्रोजेक्ट का 15B था उसका दूसरा डिस्ट्रॉयर है। और अगर इसके सही नाम की मैं आपको बात बताऊं तो state of the art stealth guided missile destroyer है, जिसको बनाया गया है मझगांव डॉक लिमिटेड के द्वारा। अब अगर मैं आपको ये कह रही हूँ कि प्रोजेक्ट 15B के तहत ये कमीशन किया गया दूसरा है, तो पहला कौन सा था? तो पहला देखिए आईएनएस विशाखापत्तनम था। भारत का पहला जो स्टील्थ guided missile destroyer था प्रोजेक्ट 15B के तहत, वो था आईएनएस विशाखापत्तनम। और इसीलिए इस प्रोजेक्ट 15B के तहत जो टोटल चार डिस्ट्रॉयर शिप भारत के द्वारा बनाए जा रहे हैं उनको विशाखापत्तनम क्लास का जो है कहा जाता है। अगर हम बात करें जो वर्ड क्लास है, Visakhapatnam class, Delhi class, Kolkata class, ये क्या दर्शाता है? दरअसल क्लास का मतलब होता है कि आपको वैसे वेसल्स के एक ग्रुप को क्लासिफाई करना है जिनकी अपनी पावर, जिनकी अपनी कैपेबिलिटीज, जिनकी वेपनरी, जिनकी लंबाई चौड़ाई, जिनका प्रयोग क्या है समान होता है। तो समान तरह के सिस्टम को हम डिफाइन करने के लिए क्लास वर्ड यूज करते हैं। दरअसल डिस्ट्रॉयर्स के निर्माण की ये जो कहानी थी, या आप कहेंगे कि भारत के आत्मनिर्भर रास्ते पर चलने की रक्षा के खासकर क्षेत्र में जो स्टार्ट हुई थी, वो हुई थी दरअसल दिल्ली क्लास के साथ। दिल्ली क्लास में आईएनएस दिल्ली, आईएनएस मैसूर और आईएनएस मुंबई जो है ये शिप्स जो है भारत के द्वारा निर्माण किए गए थे। इसके बाद इससे बेहतर आई कोलकाता क्लास। कोलकाता क्लास के अंदर भी तीन गाइडेड मिसाइल डिस्ट्रॉयर थे जो थे आईएनएस कोलकाता, आईएनएस कोची और आईएनएस चेन्नई। इनको जो बनाया गया था वो प्रोजेक्ट कोड नेम 15A के तहत बनाया गया था। अब हमने इनसे बेहतर स्टील्थ टेक्नोलॉजी के साथ प्रोजेक्ट कोड नेम 15B के तहत विशाखापत्तनम क्लास के जो है डिस्ट्रॉयर्स बनाए हैं। स्टील्थ ज़्यादा बेहतर होने से क्या मतलब है? स्टील्थ ज़्यादा बेहतर होने का मतलब होता है कि आपके अंदर छिपने की क्षमता ज़्यादा है, या अगर टेक्निकली करेक्ट बोला जाए तो रडार्स की आप कह सकते हैं सर्वेलेंस में आने से आप कितना बच सकते हैं, कैसी आपकी डिज़ाइनिंग है, कैसा आपका नेटवर्क काम करता है, किस तरह से आप रडार्स को जो है बचकर धोखा दे सकते हैं, वो आपकी बेटर स्टिल्थ जो है एक कह सकते हैं कैपेबिलिटी मानी जाती है। यहाँ पर देखिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा 24 नवंबर 2022 को एक प्रेस रिलीज दी गई थी।
और ये दरअसल इसमें बताया गया था कि जो प्रोजेक्ट 15 बी के तहत दूसरी शिप है जो कि एक guided missile destroyer है जिसको Mazagon dock ship builders limited के द्वारा बनाया गया है, जो कि एक पीएसयू है भारत के डिफेंस सिस्टम के सेक्टर के अंदर। तो इसके बारे में बेसिकली लिखा था। ये जो कॉन्ट्रैक्ट साइन हुआ था कि प्रोजेक्ट 15 बी के तहत चार ऐसे डिस्ट्रॉयर्स हम बनाएंगे, ये दरअसल 28 जनवरी 2011 को साइन हो चुका था। तो तब से लगातार काम चल रहा था। विशाखापत्तनम शामिल हो चुका है, कमीशन कर लिया गया है mormugao को भी। आने वाले टाइम पे आईएनएस सूरत और आईएनएस इम्फाल को भी जो है कमीशन कर लिया जाएगा। तो देखिए सबसे पहले बात करते हैं इसका डिजाइन किसने किया था। तो वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो जो कि Indian Navy की इन हाउस एक ऑर्गेनाइजेशन है, उसके द्वारा इनको डिजाइन किया गया था, बिल्ड किया गया, मैंने बताया Mazagon dock ship builders limited के द्वारा। चार शिप बनने हैं टोटल, नाम हमें पता चल गए हैं जो कि भारत के चार कोनों पर स्थित चार मेजर सिटीज के नाम पर हैं, विशाखापत्तनम, mormugao, इम्फाल और सूरत। यहाँ पर देखिए जो अगर हम बात करें फोकस होकर ins mormugao की, तो 2015 में जो है इसको आप कह सकते हैं इसकी एक फाउंडेशन स्टोन रखा गया था, लॉन्च हो गई थी ये 17 सितंबर 2016 को। और इसके बाद अगर इसकी लंबाई चौड़ाई की थोड़ी सी बात करें तो एक मीटर ये लंबी है, 17 मीटर चौड़ी है। मैक्सिमम स्पीड जो इसकी जा सकती है वो 30 नॉट तक जा सकती है। इसके अंदर इंडिजीनियसली डेवलप्ड वेपन सिस्टम लगाया गया है जिसमें सरफेस टू सरफेस मिसाइल भी है, ब्रह्मोस मिसाइल्स भी है। इस पे हेलीकॉप्टर्स को भी देखिए कैरी किया जा सकता है। और इसका 75% जो कंटेंट है वो इंडिजीनियस है, यानी कि 75% जो निर्माण हुआ है ये स्वदेशी रूप से इसका हुआ है। यहाँ पर हम देख सकते हैं कि किस तरह का एक वेपनरी सिस्टम इस पर काम करता है। Medium range surface to air missile, BrahMos surface to surface missile, indigenous torpedo tube launchers जिनको लार्सन और टुब्रो मुंबई के द्वारा बनाया गया है, anti submarine indigenous rocket launchers और 36 mm के सुपर रैपिड गन माउंट्स जो हैं इसके ऊपर है, जो कि बीएचएल हरिद्वार के द्वारा बनाए गए हैं। इसने जब पहली बार समुद्र के अंदर अपनी एक आप कह सकते हैं सेल किया था तो ये क्या था 19 दिसंबर 21 को। ये भी देखिए गोवा लिबरेशन डे था, 21 को 19 दिसंबर में पहली बार समुद्र में उतरा था और आज फिर से आप कह सकते हैं कि इसी मौके पर इसको जो है कमीशन किया गया है नेवी के अंदर। और कोविड के बावजूद कॉन्ट्रैक्ट में जो लिखा गया था उससे तीन महीने पहले जो है ये कमीशन हो गया है, जो दर्शाता है कि सारे स्टेक होल्डर्स के द्वारा आत्मनिर्भर भारत अभियान के तहत मेक इन इंडिया, आत्मनिर्भर भारत के तरफ चलने का जो एक प्रयास है वो मिलजुल कर बहुत संगठित रूप से जो है किया जा रहा है। अब थोड़े से स्पेसिफिकेशन और वेपनरी पे और डिटेल में डिस्कशन करते हैं। तो 163 मीटर लॉन्ग है, 17.4 मीटर वाइड है और अगर डिस्प्लेसमेंट की बात करें तो लगभग 7300 टन है।
इसका कंपेयर अगर मैं आपको करके दिखाऊं, जो आईएनएस विक्रांत था, जो कि हमारा इंडिजीनियसली बिल्ट एयरक्राफ्ट कैरियर था, रिसेंटली बहुत ज़्यादा न्यूज़ में था और भारत बहुत इलीट क्लास वाले देशों में शामिल हो गया है इसी के कमीशन के साथ, तो इससे थोड़ा सा कंपैरिजन करते हैं। ये 163 मीटर लॉन्ग है तो ये 262 मीटर इन लेंथ है, जबकि 62 मीटर ये विड्थ में है। इसका डिस्प्लेसमेंट अगर 7300 टन है तो इसका 43,000 टन है जब ये फुल्ली लोड होता है। मल्टीपल फायर जोन होते हैं, डैमेज कंट्रोल सिस्टम होता है जो बहुत एक्सट्रीमली ऑपरेशनल, अ, कंडीशंस में जो है काम कर सकता है। इसके अलावा इसमें टोटल एटमॉस्फेरिक कंट्रोल सिस्टम है जो दरअसल क्रू को, जो कि शिप के अंदर है, किसी भी प्रकार के बायोलॉजिकल, केमिकल और न्यूक्लियर खतरे से बचाता है। इसके अलावा इसमें state of the art combat management system भी है। कॉम्बैट मैनेजमेंट सिस्टम से यहाँ ये बात समझिए कि इवैल्यूएट कर लेता है इसका नेटवर्क कि किस तरह का खतरा उपस्थित हो रहा है और एक टैक्टिकल पिक्चर जो है सामने देता है कि हमारे पास कितने रिसोर्सेज हैं, उन रिसोर्सेज से ये जो खतरा आ रहा है इसका हम जवाब कैसे दे सकते हैं। इसमें टू मल्टी रोल हेलीकॉप्टर्स भी है, सी किंग और हॉल ध्रुव। इसके अलावा इसका जो आप कह सकते हैं, अ, प्रोपल्शन इंजन होता है वो दरअसल, अ, बेसिकली कंबाइंड गैस और जो है गैस पर काम करता है और चार गैस टरबाइन इस पर लगे होते हैं। इस चीज को ध्यान रखिएगा, इसलिए मैक्सिमम स्पीड हो जाती है इसकी 30 नॉट की, यानी कि करीब 55 किलोमीटर ए-, पर घंटा। अगर हम बात करें कितनी दूरी तय कर सकता है तो 4000 नॉटिकल मील, जो लगभग साढ़े सात हजार किलोमीटर, सात हजार चार सौ किलोमीटर एग्जैक्टली बैठता है। तो ये इसकी वेपनरी स्पेसिफिकेशंस हैं। अब देखिए, एक होते हैं डिस्ट्रॉयर्स, एक होते हैं फ्रिगेट। फ्रिगेट थोड़े से साइज में छोटे होते हैं और आप मान के चलिए डिस्ट्रॉयर्स बड़े भी होते हैं और मोर कैपेबल भी होते हैं। और जब कॉम्बैट वॉर की सिचुएशन होती है तो दरअसल ये अटैक करने के लिए बहुत बेहतर होते हैं और बेसिकली ये अटैक भी करते हैं और साथ में डिफेंस भी करते हैं। तो फ्रिगेट तो काफ़ी देशों के पास है, लेकिन जो डिस्ट्रॉयर्स होते हैं वो लेस कॉमन है और कुछ ही, अ, आप कह सकते हैं नेवीज के हाथ में जो है इस तरह की शक्ति है। जैसे 2020 का एक डाटा दिया हुआ था, यूएस नेवी के पास सबसे ज्यादा डिस्ट्रॉयर्स है, करीब 68 है, जापान उसके बाद सेकंड आता है, देन उसके बाद जो है चाइना आता है और भारत जो है इस दिशा में अपने कदम आगे बढ़ा चुका है। देखिए डिस्ट्रॉयर्स बेसिकली क्यों इतने महत्वपूर्ण होते हैं, ये वॉरशिप्स हैं, नाम से ही समझिए, डिस्ट्रॉयर्स मतलब विध्वंसक, युद्ध के समय में विध्वंस के लिए ये काम आते हैं। कॉम्बैट कैपेबिलिटीज इनके अंदर होती है, इनकी बहुत तेज गति होती है और साथ में इनके अंदर मैन्यूवेबिलिटी यानी कि एक गतिशीलता बहुत ज़्यादा होती है और इनकी सहन शक्ति ज़्यादा होती है, एंड्योरेंस इनकी इतनी ज़्यादा होती है कि जो बिग फ्लीट होती है उनको एक्सकोल्ट करने का ये काम करते हैं, फ्रंट में एक्चुअली रहते हैं अगर किसी भी तरह की स्ट्राइक हुई है तो उस स्ट्राइक को रोकने के लिए जो है हेल्प करते हैं और इनको डिटेक्ट करना डिफिकल्ट होता है। फ्लीट को ये प्रोटेक्ट करते हैं किसी भी तरह के अगर शॉर्ट रेंज सरफेस एयर या सर्फ, सब सरफेस अटैक इनके ऊपर हुआ है तो। इसके अलावा ना सिर्फ ये एंटी सरफेस बल्कि एंटी एयरक्राफ्ट और एंटी सबमरीन वारफेयर के लिए भी यूज होते हैं। तो destroyers are very very important अगर हम समुद्री सुरक्षा की बात करें तो। ये नेवी की ऑफिशियल वेबसाइट पे देखिए बताया गया था कि प्रोजेक्ट 15 बी के तहत हमने जो है mormugao सेकंड शिप को जो है एक तरीके से कमीशन कर लिया है। पहली वाले के बारे में मैं आपको बता चुकी हूँ और बहुत जल्द हम जो है अगले दो के बारे में पढ़ेंगे जैसे ही उनको कमीशन कर लिया जाएगा। तो जहां से मैंने वीडियो स्टार्ट की थी वहीं पे मैं ख़त्म करती हूँ। भारत की एक ऐसी भौगोलिक अवस्थिति है जो पर्वतों से लेकर समुद्र तक फैला हुआ है, जहां एक तरफ हमें पर्वतों की ऊंचाइयों पर भी अपने दुश्मनों को हराना है, वहीं समुद्र की गहराइयों में भी अपने दुश्मनों की चुनौती का हमें सामना करना है। इसीलिए ना सिर्फ हमारी एयरफोर्स, ना सिर्फ हमारी आर्मी, बल्कि हमारी नेवी भी पूरी कोशिश कर रही है कि भारत को हर दिशा से जो है सुरक्षित किया जा सके। और उसके लिए बधाई देते हैं हम भारत सरकार को भी और नेवी को भी। और मुझे उम्मीद है आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी चीज़ें आपको जाननी चाहिए थी वो आपको इस वीडियो के माध्यम से जो है समझ में आई होंगी। Thank you so much. जुड़े रहिएगा Testbook IAS के साथ और बहुत जल्द मिलूंगी मैं आपको एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।